विधानसभा स्पीकर राहुल नार्वेकर को सुप्रीम कोर्ट से फटकार मिलने के बाद विधानसभा स्पीकर पर हमला किया गया। महाराष्ट्र में समलैंगिक तरीके से सरकार चल रही है। सर्वोच्च न्यायालय ने ऐसे विवाह को मान्यता नहीं दी है। सर्वोच्च न्यायालय को ना मानना सिर्फ मनमानी ही नहीं बल्कि दिमागी संतुलन बिगड़ जाने की निशानी है। विधानसभा स्पीकर राहुल नार्वेकर को सुप्रीम कोर्ट से फटकार मिलने के बाद विधानसभा स्पीकर पर हमला किया गया। महाराष्ट्र में समलैंगिक तरीके से सरकार चल रही है। सर्वोच्च न्यायालय ने ऐसे विवाह को मान्यता नहीं दी है। सर्वोच्च न्यायालय को ना मानना सिर्फ मनमानी ही नहीं बल्कि दिमागी संतुलन बिगड़ जाने की निशानी है। विधानसभा स्पीकर राहुल नार्वेकर को सुप्रीम कोर्ट से फटकार मिलने के बाद विधानसभा स्पीकर पर हमला किया गया। महाराष्ट्र में समलैंगिक तरीके से सरकार चल रही है। सर्वोच्च न्यायालय ने ऐसे विवाह को मान्यता नहीं दी है। सर्वोच्च न्यायालय को ना मानना सिर्फ मनमानी ही नहीं बल्कि दिमागी संतुलन बिगड़ जाने की निशानी है।